फ्रेंट्स मेरे एक सब्सक्राइबर हैं और आपने कमेंट बॉक्स में पूछा कि कैरी आउट क्या है तो आए फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में इन तीनों फिर्ज वर्ट को सीखें ताकि इन वर्ट्स को लेकर आप कहीं कन्फियूज न हो जाएं आए सबसे पहले हम कैरी आउन के बारे में जानते हैं कैरी आउन का मतलब होता है कि जगह पर काम करना यानि किसी के जगह पर काम करना जैसे अगर आपको कहना हो प्रिंस्पल साहब की गैर हाजरी में मेरे कलास टीचर काम करते हैं अगर आपको कहना हो कि आप वहाँ जा सकते हैं, मैं आपका काम समार लूँगा, या मैं आपके जगह पर काम करूँगा, तो इस sentence के लिए आप कहेंगे, You can go there, I'll carry on the work, यानि आप जा सकते हैं, आपके जगह पर मैं काम करूँगा, Friends, carry on का एक मिनिंग जारी रखना भी होता है, जैसे, अगर आपको कहना हो कि बोलना जारी रखो, तो आप कहेंगे carry on speaking, काम करना जारी रखो, carry on working, English पढ़ाना जारी रखो, carry on teaching English, तो Friends, उमीद करता हूँ कि आपको ये बात समझ में आया कि carry on का एक मिनिंग किसी काम को जारी रखना होता है, आईए अब carry out के बारे में सीखें, carry out का मतलब दर के अनुसार काम करना, या के मर्जी के हिसाब से काम करना, जैसे अगर आपको कहना हो, आपको जरूर मेरे अनु करना चाहिए, अगर कहना हो कि वो अपने वादा के हिसाब से काम नहीं करता है, या वो अपने वादा के अनुसार काम नहीं करता है, तो sentence के लिए आप कहेंगे, he doesn't carry out his promise, यानि वो अपने वादा के अनुसार काम नहीं करता है, Friends, carry out का एक मतलब काम करना भी होता है, जैसे जैसे अगर आपको कहना हो हमें काम करने की जरूरत है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे We need to carry out, carry off का मतलब होता है मारना यानि kill जैसे अगर आपको कहना हो कि हजारों लोग उस महा मारी से मरें तो इस sentence के लिए आप कहेंगे तो उमीद करता हूँ कि आपको यह बास समझ में आया कि carried off का मतलब मारा जाना यानि kill तो उमीद करता हूँ यह तीनो फेज़ वर्ड्स आपको बहुत पसंद आए होंगे अगर वागाई आप इस concept को समझे तो क्या इस topic पर दो sentences comment box में लिखेंगे सिर्फ दो sentences comment box में लिखेंगे और मैं चेक करके बताऊँगा कि आपने सई सीखा या गलत फिर मिनेंगे कुछ और अच्छे lessons के साथ तब तक के लिए बाई